नमस्ते मित्रों, मैं देवाशीष आपके सामने धरती धन ना अपना उपन्यास जगदीश चंद्र जी का प्रस्तुत कर रहा हूँ। उसका समीक्षा और व्याख्या जो है आज इस कक्षा में करेंगे। इसका जो प्रकाशन है 1972 में हुआ था। 1972 में हुआ था एवं इसके प्रमुख पात्रों की अगर बात करें तो इसमें जो है काली काली जो मुख्य पात्र के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत होते हैं। ज्ञानो, प्रतापी, जस्सो, मंगू, चौधरी, हरनाम सिंह, ये जो है जमींदार के रूप में इस कहानी में प्रस्तुत होता है। झज्जू सिंह, जीतू, बन्नू, प्रीतो, निक्कू, मुंशी और शिवराम पंडित रत्न सतनाम इस तरह से जो है हमारे सामने प्रस्तुत होते हैं। अगर हम जगदीश चंद्र जी की धरती धन ना अपना कहानी का, ये उपन्यास का क्षमा चाहता हूँ उपन्यास का भूमिका की अगर बात करें तो इस उपन्यास और पात्र और घटनाएँ को चयन में मुझे कतई दिक्कत नहीं हुई। इस तरह से जगदीश चंद्र जी का कहना है, क्योंकि इन्हें मैं बहुत ही नज़दीक से देख, देखा है। इस उपन्यास के पात्रों से मेरा गहरा संबंध था। हाँ, सवर्ण जातियों को पात्रों के बारे में ज़रूर कुछ दिक्कत हुई, क्योंकि उनका अपना विशाल समाज भी था। उनके पूरे व्यक्तित्व और पेश करने से उपन्यास के बिखर जाने का डर था, इसलिए मैंने उनके जीवन का नहीं पक्ष लिया जिसका हरिजन और सामान्य जीवन को, जीवन से सीधा संबंध था। धरती धन ना अपना मूल संवेदना की अगर हम बात करें तो पूर्ण रूप से ये देखने को मिलता है कि इस उपन्यास का कथानक काली और ज्ञानों ज्ञानों की के इर्द गिर्द घूमती है, जिसके माध्यम से तत्कालीन दलित समाज की सामाजिक स्थिति का चित्रण किया गया है। इसमें हम अगर देखें तो धरती धन ना अपना उपन्यास के रचयिता जो जगदीश चंद्र जी दलित उपन्यासकार में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इनके मन में गरीबों, मजदूर और दलितों एवं भूमिहीन किसानों के प्रति एक सहजता का और सहानुभूति का भाव जागृत होता है।
सहानुभूति को एक विचारात्मक रूप देने का प्रयास भी किया है उन्होंने। समाज का शायद ही कोई पक्ष उन, उनकी जो नज़र से छूट गया होगा, ऐसा हम कह नहीं सकते। उच्च वर्ग से लेकर निम्न वर्ग तक, राजनेता से लेकर निरीह जनता तक, ब्राह्मण से लेकर शूद्र तक आदि सभी की समस्या को उन्होंने हमारे सामने रखा है। इतने इतने उपन्यासकारों के अंदर इनका स्थान अविस्मरणीय माना जा सकता है। इनके उपन्यासों का आधार भारतीय समाज का जो सर्वाधिक उत्पीड़ित वर्ग और उत्पीड़ित वर्ग दलित मजदूर के बारे में उनका वर्णन अन्यथा सबसे अत्यंत स्मरणीय मान, माना जा सकता है। यह उपन्यास भारतीय ग्रामीण जीवन के जीने वाले दलित समाज का प्रतिनिधित्व करता है और उसके साथ साथ पूंजीवादी व्यवस्था किस प्रकार से दलितों का शोषण करती है, पाठक इस उपन्यास के द्वारा रूबरू हो जाते हैं। और जगदीश चंद्र ने कहा, मेरा उपन्यास मेरी किशोरावस्था की कुछ कुछ अविस्मरणीय स्मृतियों और और उनके दामन में छिपी एक अदम्य वेदना की उपज है। यह उपन्यास पंजाब के होशियारपुर ज़िले के दोआब के घोड़ेवाह गाँव के दलितों की कहानी है। उपन्यास का मुख्य पात्र काली हरिजन जाति का है। वह लगभग छः माह बाद कानपुर शहर में गाँव गाँव छोड़ वहाँ आता है। वो हम अगर कहें तो क्या हुआ कि काली जो है अपने गाँव को छोड़ कर के वो चला गया था, शहर की शहर की तरफ़ रवाना हो गया था और वो कहीं पे काम करने के लिए गया था। उसके बाद छः माह के बाद वो अब जो है कानपुर वापस आया है। यह उसकी इस गाँव में उसकी चाची अकेली रहती है। शहर से आकर काली को बिल्कुल छोटा व पिछड़ा हुआ लगता है। इस कहानी के तहत गाँव में चमारों का रहन सहन वैसा ही था, जैसे पहले वो रह रहा था, उस समय जैसा था, अभी भी ऐसा ही था। उनका भाग्य आज भी गाँव के जमींदार, चौधरी, जाटों आदि के यहाँ बंधा हुआ था।
जगदीश चंद्र जी का कहना है कि उनका भाग्य पूरी तरीके से खुला नहीं था या वो पूरी तरीके से दबे कुचले थे। वो जमींदार और चौधरियों के नीचे ही रह गए थे। काली अपने पुराना मकान गिराकर नया मकान बनाना चाहता था, क्योंकि वो वापस आया था गाँव में, वो शहर से कुछ पैसा लेकर के आया था और अपने जो मकान को जो है फिर से बनाना चाहता था। गाँव में केवल जमींदारों और श्रेष्ठ साहूकारों का का ही पक्का मकान था, इसलिए जो है काली को मकान बनाने के लिए नहीं दिया गया। कारण क्या है कि अगर वो मकान बना लेता है तो जो है चौधरी और साहूकारों के बराबर हो जाएगा, ऐसा उनका सोच था। और हम देखें कि चौधरी हरनाम सिंह इसमें जो है दखल देता है। दखल देने के साथ साथ जो है उनके गाँव में रहने वाले पड़ोसियों से उसका झगड़ा कर लगवाता है या करवा देता है। उसकी चाची की और उसके दौरान जो है मृत्यु हो जाती है और उसके पैसे चोरी भी हो जाते हैं। कारण यही सब जो है हरनाम सिंह का ही जो है क्या धरा है हो जाता है और मकान बनने का सपना एकदम टूट जाता है। काली कई तरह आवाज़ उठाने की प्रयास करता है, लेकिन अपनी जाति का संगठन, अपनी जाति का संगठन की भी बनाता है, उसमें से उसको कुछ भी हासिल नहीं होता या उस संगठन का कोई भी फ़ायदा उसको नहीं मिलता। उपन, उपन्यास केंद्र में काली और जानो की प्रेम हो जाती है। यह इस उपन्यास का एक केंद्र बिंदु बनकर हमारे सामने प्रस्तुत होता है। जानो का भाई मंगू की मंगू था और और जानो का भाई मंगू था और इसके अंदर जो है बड़ी ही निर्भीक और सुंदर भी था जानो। इस कारण जो है जो काली और जानो का प्रेम हो जाता है। काली का जिम्मेदारियों के विरुद्ध आवाज़ उठाता देख जानो को भी भा जाता है, वह उसकी तरह आकर्षित हो जाता है। काली भी जानो की सुंदरता व निर्भीकता।
और काली भी जानो की सुंदरता व निर्भीकता से प्रभावित हो जाता है। जब जानो की परिवार को कोई नहीं पूरी पूरे गाँव को पूरी तरह पता चल जाता है कि काली और जानो का प्रेम संबंध है। मंगू अपनी बहन को मारता भी रहता है और उसके उपरांत जो है जानो की परिवार वाले दोनों की शादी करवाना नहीं चाहते। और काली जो है पुलिस की डर से उसको लेकर के भाग जाना भी पसंद नहीं करता। उनके प्रेम का परवाह, परवान पड़ता है और वो गर्भवती हो जाता है। पता चलने पर जानो की माँ उसे गर्भ गिराने की दवा पिलाती है, लेकिन उसे कुछ नहीं होता। तो मंगू सखिया लाकर देता है। सखिया एक तरह का दवाई होता है जिसमें से गर्भ का निरोधक माना जाता है, है या गर्भ को गिराया जा सकता है। उसे खिलाकर जानो को मार दिया जाता है। इसके बाद काली भी कई दिनों तक गाँव से गायब रहता है। फिर एक दिन पता चलता है कि काली से मिलती जुलती एक लाश गाँव के कुएँ में पड़ी है, लेकिन कोई देखने नहीं जाता क्योंकि काली को कोई पसंद नहीं करता। इस तरह से हम देखते हैं कि जगदीश चंद्र माथुर जी ने और उनका उपन्यास धरती धन ना अपना समीक्षा एवं व्याख्या आप, आपके सामने प्रस्तुत करके लाया था। और आपको अगर पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस तरह से यूजीसी नेट में लगा हुआ सभी तरह का, सभी उपन्यास का एक एक करके व्याख्या करेंगे और आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। आपको अगर ये समझ में आ गया हो तो इस चैनल को जो है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें, एल पास में आने वाले घंटी बटन को दबा दें। इस तरह से आपके सामने और भी नई नई तथ्य और नई नई जानकारियाँ आपके सामने प्रस्तुत करता रहूँगा। और हम अगर चाहें तो कोई भी जो है कठिनाइयों को, कठिनाइयों का सामना करके जो है यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में लगा हुआ जो उपन्यास सब हैं उसका सूक्ष्म व्याख्या आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए जल्द ही मिलेंगे। धन्यवाद।